नमश्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल्सकाई अगर आप मासाहारी हैं और मचली यानि फिश खाना आपको पसंद है तो बरसात के मौसम में आपको इस पसंद से दूरी बना लेनी चाहिए अनिता सेहत के नुकसान उठाने पड़ सकते हैं अब आप सोच रही होंगे कि हम आखेर ऐसा क्यों कह रही हैं तो आईए जानते हैं बरसात में मचली खानी के क्या नुकसान हो सकते हैं पहला कारण ये है कि बारश के मौसम में मशलियों को बड़ी मात्रा में स्टोर करके रखा जाता है और उन पर केमिकल का इस्तमाल भी होता है ताकि वो खराब ना हो। ऐसे में ये पेड संबंधी समस्याइं पैदा कर सकती हैं। इस मौसम में तालाबों का पानी ज्यादतर खराब ही होता है जिसके कारण इस मौसम में आप जलिये जीवों या मशली का सेवन करते हैं तो आपको फूट पॉइजनिंग हो सकती है। मशलियों के प्रजनन का समय भी यही होता है जब वो अंडे देती हैं। ऐसे में मशली का सेवन, फूट पॉइजनिंग के साथ साथ सेहत संबंधी अनिसमस्याएं भी पैदा कर सकता है। इस मौसम में स्टोर करके रखी गई मशलियां पोशन के लिहाज से भी सही नहीं मानी जा सकती। इसलिए इस मौसम में इनका सेवन करना समझदारी वाला फैसला नहीं होगा। इस वीडियो में फिल हाल इतना ही। लाइफस्ट्राइल से जुड़ी ऐसी ही अपडेट्स के लिए देखते रहें बोल सकाय।